Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके लिए फिर से हाजिर हूँ एक नई वीडियो हॉल के साथ। तो इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ haircare प्रोडक्ट जो मुझे रिसीव हुए हैं कुछ इस तरीके से बॉक्स में। तो सबसे पहले हम इसके पैकेजिंग की बात कर लेते हैं। तो पैकेजिंग काफ़ी अच्छे से मुझे रिसीव हुई थी इसकी गाइस। इस तरीके का कुछ बॉक्स मुझे रिसीव हुआ है और इसको मेरे सारे प्रोडक्ट है जो मुझे रिसीव हुई है। तो कुछ इस तरीके से बबल रैप में, तो पैकेजिंग वाइज से बहुत अच्छे से आए हैं। तो ये मुझे प्रोडक्ट रिसीव हुए हैं ब्रांड Indus Valley ब्रांड से प्रोडक्ट मुझे रिसीव हुई है। आप देखिए कुछ इस तरीके की किट है जो कि मैंने इस किट को लिया है, Dandruff Clearing Hair Pack, जो कि पैक सिक्स में और सिक्स कॉम्बो पैक में मुझे ये रिसीव हुई है। तो ओवरऑल कुछ इस तरीके से इसका पैकेजिंग है। तो सबसे पहले इस प्रोडक्ट के रिलेटेड कुछ बात कर दूँ, जो ये Indus Valley के जो products होते हैं वो हंड्रेड परसेंट नेचुरल होते हैं गाइस, एंड बिल्कुल भी इसमें कोई भी हार्मफुल केमिकल्स नहीं होते हैं, एंड ये सर्टिफाइड प्रोडक्ट होते हैं। और यहाँ पर सारे सर्टिफाइड आपको मिल जाएंगे, सर्टिफिकेट कि कौन से कौन से इनके सर्टिफाइड इन्होंने लिए हुए हैं। तो हंड्रेड परसेंट नेचुरल प्रोडक्ट आपको मिलने वाले हैं, tested for non allergy certification और भी बहुत सारे सर्टिफिकेशन है जो पीछे आपको मिल जाएंगे। तो हंड्रेड परसेंट ये ओरिजिनल आएगा, इसमें कोई भी हार्मफुल केमिकल नहीं है, एंड ये bioorganic प्रोडक्ट है गाइस। तो कुछ इस तरीके से ये ओवरऑल पैकेजिंग मुझे रिसीव हुई है। ये सिक्स कॉम्बो का सेट है जो कि मैंने haircare लिया हुआ है। तो देखिए कुछ इस तरीके से अंदर ये प्रोडक्ट आ जाएंगे सिक्स। और यहाँ पर एक छोटी सी बुक मिल जाएगी जिसमें, अ, इसे किस तरीके से यूज़ करना है उसकी सारी चीज़ें हैं वो मेंशन की हुई है। एंड ये रहे प्रोडक्ट, मैं आपको सारे निकाल के दिखा देती हूँ। तो ये है bioorganic का नीम, अ, लीफ पाउडर। उसके बाद में हमारे पास है एक ये एलोवेरा जेल। उसी के साथ हमारे पास है एक स्पा। एंड नेक्स्ट जो है वो bio organic extra vinegar organic coconut oil. And ये छोटू सी है bio organic hundred percent pure and original essential oil. And last जो है इस पैक के साथ वो है एंटी डैंड्रफ शैम्पू। तो ये कुछ सिक्स प्रोडक्ट है जो कि इसके साथ रिसीव हुए हैं एंड इसको किस तरीके से अप्लाई करना है उसकी डिटेल इसमें मिल जाएगी गाइस। तो मैं आपको सारी ही चीज़ें दिखाने वाली हूँ कि इसको किस तरीके से अप्लाई करना है एंड अप्लाई करने के बाद इसका रिजल्ट कैसा आता है। तो इस तरीके की किट है, इसमें आपको सारे किट मिल जाएगी, यानी face related, skin care related, haircare related, जो भी आपको इशू है आप उसके रिलेटेड ले सकते हैं। अभी देख पा रहे हैं विंटर है, तो विंटर में जो है वो डैंड्रफ की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो उस वजह से मैंने डैंड्रफ हेयर, अ, जो है वो किट ली हुई है। ओवरऑल, अ, जो टोटल है वो ट्वेंटी सिक्स सिक्स, अ, इनकी जो है वो किट्स मिल जाएगी डिफरेंट डिफरेंट टाइप की। तो उसमें से मैंने एक ये ली हुई है।
एंड किस तरीके से यूज़ करना है वो मैं आपको दिखा दूँगी एंड अपने हेयर पे ही लगा कर दिखा दूँगी जिससे आपको अच्छे से आइडिया आए। एंड आप इसको अगर परचेस करना चाहेंगे तो आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन हो जाएँगी, तो make sure description box definitely check कीजिएगा। एंड हंड्रेड परसेंट ओरिजिनल है गाइस एंड कोई भी केमिकल नहीं है, that's to good. And इसकी प्राइस देखें तो फाइव फोर्टी सिक्स रुपीज़ की ये और किट आएगी। एंड इसमें क्या क्या यूज़ किया हुआ है इसके अंदर वो भी आपको दिखाएगा। तो ये काफ़ी अफोर्डेबल के साथ काफ़ी यूज़फुल भी है, क्योंकि अभी आप देख पा रहे हैं वापस से कोरोना स्टार्ट हो गया है। एंड अगर बाहर जाके कोई भी ट्रीटमेंट करवाते हैं हेयर या किसी की भी, तो आप देख सकते हैं कितनी प्राइस हो जाती है।
अगर हम सैलून में के हम हमारे हेयर।
लेकिन ये फिर भी सिर्फ पाँच सौ पचास रुपये में हमको ये मिल जाएगा। एंड अगर आपके मेरे जितने हेयर है तो आपको टू से टू टू थ्री टाइम आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो I think it's worth for money guys, क्योंकि हम वहाँ पर जाते हैं तो हज़ार पंद्रह सौ दे के आते हैं एंड आप ये घर बैठे कर सकते हैं, क्योंकि अभी काफ़ी अभी दोबारा से लॉकडाउन है वो स्टार्ट हो रहा है, तो उसमें आप ये सारी चीज़ें ले सकते हैं एंड काफ़ी अच्छी चीज़ है। बाकी आपको मैं ट्राई करके दिखाऊंगी, इसके बाद आप देखिएगा कि किस तरीके से है। तो चलिए फटाफट से इसको ट्राई करने के लिए चलते हैं। उसी के साथ मेरे पास एक Indus valley का डेली जेंटल शैम्पू है जो कि मैंने लिया हुआ है 200 सौ एम एल का। ये इसकी प्राइस है थ्री फिफ्टी नाइन रुपीज़। तो कुछ इस तरीके का ये देखिए, अभी मैंने मुझे रिसीव हुए भी किसी की भी मैंने पैकेजिंग नहीं ओपन की है। मैंने सोचा आप ही के साथ मैं सारी पैकेजिंग है वो ओपन करूँगी। एंड जो लास्ट मैंने लिया है वो है skin care oil, bio organic oil, skin care oil है ये। ये मैंने लिया हुआ है साठ एम एल में। इसकी प्राइस जो है वो चार सौ निन्यानवे रुपये है गाइस। एंड इसकी सेल्फ लाइफ भी काफ़ी अच्छी है, मेंशन किया हुआ है सारी detail, fresh and long life shelf life है इसकी, मैन्युफैक्चर कब हुई है सारी डिटेल लिखी हुई है। तो ये सारी चीज़ों से इसको सर्टिफाइड किया गया है तो हंड्रेड परसेंट नेचुरल है, तो ये बिल्कुल भी आपके बाल को हार्म नहीं करेगा। और इसकी सारी प्रोडक्ट है वो बहुत ही bioorganic होती है, तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं करेगी। तो skincare, haircare सारे प्रोडक्ट वहाँ पर अवेलेबल होती है। मैं आपको उनकी Instagram आईडी एंड वेबसाइट दोनों ही दे दूँगी, आप जहाँ से चाहे परचेस कर सकते हैं। एंड चलिए फटाफट चलते हैं हम इसे ट्राई करने के लिए। ले ली है, आप देख सकते हैं। अभी इसमें किस तरीके से इसको बनाना है वो रेसिपी मैं आपके साथ अभी शेयर करने वाली हूँ। तो ये जो आपको मैंने पहले दिखाया जो है bioorganic की रेसिपी बुक, तो इसमें हम हमारा जो भी प्रोडक्ट देख रहे हैं यहाँ पर पूरी इंडेक्स दी हुई है, उसमें हमारा जो प्रोडक्ट है जो कि मैंने लिया हुआ है Dandruff Clearing Hair Pack, तो उसे ओपन कर लूँगी। उसके बाद क्या-क्या इसे किस तरीके से बनाना है उसकी रेसिपी हम देखेंगे।
तो यहाँ पर पूरी डिटेलिंग बहुत अच्छे से दी हुई है, एक्सप्लेन किया हुआ है कि किस तरीके से आपको इसको बनाना है। तो नॉर्मली हम एक बाउल ले लेंगे, रेसिपी पढ़ते हैं कि क्या रेसिपी है। तो take a two spoon of neem powder, तो ये नीम पाउडर लेना है टू स्पून। तो मैंने फ़िलहाल इतनी नॉर्मल देखा है, आपने इतनी स्पून ली हुई है, ताकि आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से पाउडर फॉर्म में ये आ जाएगा। इसके साथ कुछ और है, देख लेते हैं। देखिए एक और चीज़ बहुत अच्छी चीज़ है कि अगर ये पाउडर सपोज़ हम यूज़ करते हैं एंड सपोज़ बच जाता है तो उसका हम और क्या-क्या यूज़ कर सकते हैं उसकी भी डिटेल दी हुई है और वो किस तरीके से बनानी है उसकी रेसिपी में इसके साथ वो चीज़ें भी दी हुई है कि अगर बच जाती है तो आप इस तरीके से यूज़ करते हैं, कर सकते हैं। तो फटाफट इसे ओपन कर लेते हैं हम। उसके बाद one spoon of aloe vera gel हमें मिक्स करनी है and one spoon of coconut oil and ten drops of rosemary oil. Make a paste in honey like consistency. तो सबको हम जिस तरीके से दिया हुआ उससे मिक्स कर देते हैं। एसेंशियल ऑयल एंड अभी हम इसको बहुत अच्छे से इस पेस्ट को मिक्स कर देंगे। तो इस तरीके से हमने घोल तैयार कर दिया। अब मैं इसे अपने बाल पे अप्लाई करने वाली हूँ गाइस। तो मैंने जो लिखा था उससे ज़्यादा कुछ कुछ चीज़ें यूज़ की है, जैसे एलोवेरा जेल है मेरे हाथ आधा से ज़्यादा यूज़ हो गया है, बाकी पाउडर पड़ा है एंड वो सारी चीज़ें भी हैं। कोकोनट ऑयल आप रेगुलर यूज़ के लिए भी ले सकते हैं। देख सकते हैं मैं किस तरीके से इसे अप्लाई कर रही हूँ। इस तरीके से आपको अपने पूरे हेयर में अप्लाई करना है। अगर आपके हेयर मेरे जितने हैं तो आप ये I think two times use कर सकते हैं एंड आपके लॉन्ग है तो आपका ये जो किट है वो वन टाइम यूज़ होगा। एंड कई कई चीज़ें रह पड़ी हुई है जैसे कि को वो पाउडर, तो उसको आप किस तरीके से रीयूज़ कर सकते हैं उसकी रेसिपी भी वहाँ पर दी हुई है गाइस। तो ऐसा नहीं है कि कोई चीज़ बच गई तो आप को वो वेस्ट हो जाएगी, आप उसको रीयूज़ भी कर सकते हैं। तो ये बहुत अच्छी बात है। और उसको किस तरीके से रीयूज़ करना है उसकी भी रेसिपी वहाँ पर दी हुई है गाइस, तो आप उसको रीयूज़ कर सकते हैं। एंड इस तरीके से इसको अप्लाई करना है, जब पूरे हेयर में अप्लाई हो जाए उसके बाद इसको ट्वेंटी मिनट के लिए इसको रेस्ट देना है। एंड उसके बाद जो हेयर शैम्पू दिया है डैंड्रफ के साथ, उसी के उसके साथ हमें अपने हेयर वॉश करने हैं गाइस। एंड उसके बाद जो हेयर स्पा दिया हुआ है उसे यूज़ करके ट्वेंटी टू फिफ्टी मिनट रख के फिर अपने हेयर वॉश करने हैं एंड then उसके बाद क्या रिज़ल्ट आएगा वो मैं आपको वीडियो में दिखाने वाली हूँ आगे, तो वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। एंड ये काफ़ी अफोर्डेबल है गाइस, because केवल 550 में भी थोड़ा सा कम और आपका घर में ही पूरा हेयर ट्रीटमेंट हो जाएगा। तो it's to amazing. And आप फेस किट जो भी चाहे वो भी ले सकते हैं, तो जो आपको चाहे वो ऑर्डर कर सकते हैं। इसमें इनके पास 26 और इस तरीके की डिफरेंट का टाइप की किट्स अवेलेबल है गाइस। तो देखिए मैं किस तरीके से अपने बाल में ये अप्लाई कर रही हूँ। इसी तरीके से आपको अपना जो पूरा घोल बनाया हुआ है वो अप्लाई करना है। तो अगर जैसे कि थोड़ा सा ये ड्राई बना था तो इसमें आप रोज़ वाटर या नॉर्मल वाटर जो भी चाहे वो मिक्स करके इसको अच्छी कंसिस्टेंसी करके then अपने हेयर पे अप्लाई कर सकते हैं। आप देख पा रहे हैं कि इस तरीके से मैंने अपने पूरे हेयर पे ये अप्लाई कर दिया है। तो आपको ऊपर नीचे सारे ही जगह पर अच्छे से अप्लाई करना है। Then मिलते हैं हम ट्वेंटी मिनट के बाद, यानी बाल सूख जाते हैं सारी ट्रीटमेंट करके, फिर मैं आपको मिलती हूँ। तो देखिए गाइस, अभी मैं नेक्स्ट डे की दोपहर हुई है एंड मैंने जो भी पैक है वो यूज़ कर लिया है। एंड then आप देख पा रहे हैं फाइनल रिज़ल्ट, यानी जो पैक था उसके बाद मैंने वो वॉश करके शैम्पू से जो इसके साथ आया है, इस शैम्पू से मैंने है वो अपने बाल धोए। एंड then जो ये स्पा है, हेयर स्पा है, उससे मैंने अपने हेयर में स्पा किया एंड फाइनल लुक आप देख पा रहे हैं उसको वॉश करने के बाद इतना अच्छे बाल, मतलब ऐसे जो मैं टच कर रही हूँ तो इसकी बाल की जो एकदम मुलायम स्मूथ लग रही है। और आप देख पा रहे हैं मैंने बिल्कुल भी कोई स्ट्रेटनर, कलर या कोई भी ड्रायर कुछ यूज़ नहीं किया हुआ है। एज it is है, सिर्फ मैंने कोम किया हुआ है, that's it. उसके अलावा मैंने कोई भी सीरम कुछ भी अप्लाई नहीं किया हुआ है। ये फाइनल लुक है हेयर का जो कि आप देख पा रहे हैं एंड काफ़ी अच्छे से निकल गया है गाइस। यानी जो उसका जो पेस्ट था वो निकलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगा, डेफिनेटली पानी से वॉश किया then निकल गया। पर उसमें जैसे कि हमने ऑयल, कोकोनट ऑयल यूज़ किया था जिसकी वजह से चिपचिपा था, तो हमें डेफिनेटली शैम्पू तो करना ही पड़ेगा। एंड then हमने जो स्पा यूज़ किया है हेयर स्पा, और उसके बाद ये फाइनल लुक है जो कि काफ़ी अच्छा है। उसी के साथ आपने देखा कि ये मैन के लिए भी है, तो मेरे हस्बैंड ने भी अप्लाई किया, मैंने उनको भी अप्लाई करके दिया एंड उनका भी रिज़ल्ट बहुत अच्छे से आया है। तो डेफिनेटली ये प्रोडक्ट मैन एंड वुमन दोनों के लिए है। एंड आपने देखा कि मैंने और उन्होंने यूज़ किया तो जो ये जेल वाली डिब्बी है वो ख़त्म हो गई है, बाकी सारे प्रोडक्ट है वो मेरे पास अभी भी बचे हुई है। यानी ये स्पा जो है वो फाइव टाइम आप यूज़ कर सकते हैं। मेरे जितने हेयर है तो फाइव टाइम तो आप डेफिनेटली यूज़ कर सकते हैं।
एंड जो ये पाउडर है वो भी बचा हुआ है, तो काफ़ी चीज़ें बची हुई है। तो बची हुई चीज़ों को किस तरीके से रीयूज़ करना है उसकी प्रोसेस भी इसमें दी हुई है गाइस। तो बहुत अच्छी चीज़ है कि वेस्ट नहीं होने वाली है, जो चीज़ें बची है उसको भी हम रीयूज़ कर सकते हैं फेस पैक बनाने में और बहुत सारी चीज़ों में। और कैसे बनाना है उसकी रेसिपी भी ले दी हुई है। तो ये फाइनल लुक है जो कि बहुत अच्छा है एंड काफ़ी स्मूथ है एंड मेरा फर्स्ट टाइम ट्राई किया था गाइस एंड मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा लगा। Then आप चंदन डेफिनेटली इसके साथ जा सकते हैं। आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इनकी इंस्टा आईडी की लिंक एंड इनकी वेबसाइट दोनों ही मैं लिंक दे दूंगी, जिससे चाहे परचेस कर सकते हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप की किट्स वगैरह वहाँ पर मिल जाएगी। उसी के साथ जैसे कि मैंने बताया ये शैम्पू भी है, देख पा रहे शैम्पू भी मैंने ओपन नहीं किया हुआ है। इसमें बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स मिक्स किए हुए हैं जो कि डेफिनेटली है और organic है, कोई भी कोई भी केमिकल यूज़ नहीं किया हुआ है, हार्मफुल टोटली आयुर्वेदिक है गाइस। एंड क्या क्या इंग्रेडिएंट्स है वो सारे यहाँ मेंशन है। ऑल हेयर टाइप वालों के लिए है, तो जो भी आपका हेयर टाइप आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इसके प्राइस थ्री फिफ्टी नाइन है गाइस एंड इसकी क्वांटिटी है दो सौ एम एल, तो इट्स इनफ है। तो आप चाहे तो कोई इस तरीके से पर्टिकुलर प्रोडक्ट चाहे तब भी पिक कर सकते हैं। एंड आप इस तरीके की कोई भी किट चाहे जो कि ट्वेंटी सिक्स किट इनकी अवेलेबल है वो भी आप ले सकते हैं। तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक कोड जो भी है वो मेंशन है, डेफिनेटली जाके चेक डेफिनेटली कीजिएगा। एंड वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को SBSCRIBE करना बिल्कुल भी ना भूलें। चलिए देन मिलते हैं इस तरीके से अपकमिंग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।